नमस्कार, आप देख रहे हैं News 24, आपके साथ मैं हूं रवि ठाकुर। और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, Delhi में कांग्रेस की अहम बैठक खत्म हो गई है। Delhi में करीब तीन घंटे तक कांग्रेस की ये अहम बैठक चली। बैठक में Rajasthan चुनाव पे मंथन किया गया है, चर्चा की गई है। इस बैठक में मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, अशोक गहलोत, सचिन पायलट भी शामिल रहे। Rajasthan विधानसभा चुनाव इसी साल होने हैं। Rajasthan विधानसभा चुनावों के मद्देनजर ये बैठक रखी गई थी। करीब तीन घंटे तक इस बैठक में चर्चा की गई। इस खबर पे और ज्यादा अपडेट के लिए सीधा रुख करते हैं हमारे पॉलिटिकल एडिटर रमन का। रमन, क्या जानकारी मिल पा रही है इस बैठक में?
बिल्कुल, देखिए कि कई घंटों के बाद ये मैराथन बैठक खत्म हुई है और बैठक के बाद जिस तरीके की चहल पहल का नज़ारा मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि कांग्रेस ऑफिस, कांग्रेस दफ्तर 24 अकबर रोड पर अभी बैठक खत्म हुई है और आप देख सकते हैं कि कई मंत्री, Rajasthan सरकार के मंत्री, पूर्व मंत्री यहां पर मौजूद हैं और वो लगातार अपनी अपनी बातें मीडिया को रख रहे हैं। और साथ ही साथ जो एक खबर आई है सामने कि राहुल गांधी ने कहा कि कर्नाटका की तर्ज पर हम Rajasthan का चुनाव भी जीतेंगे। इससे एक संदेश ये साफ गया है कि कर्नाटक में जिस तरीके से सभी नेताओं ने मिलकर चुनाव लड़ा था, ठीक उसी तरीके से राहुल गांधी ने संदेश दिया है Rajasthan के नेताओं को, क्योंकि करीब 28 से 30 नेता यहां पर मौजूद थे और उनको संदेश दिया है कि Rajasthan का चुनाव कर्नाटका में मिलजुल कर जिस तरीके से लड़ा गया था, ठीक उसी तरीके से Rajasthan में भी मिलजुल कर चुनाव लड़ा जाए। और साथ ही साथ मुख्यमंत्री का फैसला चुनाव के बाद किया जाएगा, इस बारे में भी जानकारी मिल रही है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के नाम पर नहीं लड़ा जाएगा, इस बारे में सहमति हुई है। और सचिन पायलट के मुद्दे पर अभी तक जो है कोई फैसला नहीं हुआ है कि सचिन पायलट को क्या जिम्मेदारी दी जाए, क्योंकि तीन पद ऐसे हैं जिन, जिन, जिनके बारे में सचिन पायलट के बारे में कहा जाता है कि इन तीन पदों में से कोई भी पद सचिन पायलट को दिया जा सकता है। पहला पद है कांग्रेस महासचिव का पद, दूसरा पद है कैंपेन कमेटी के अध्यक्ष का पद और तीसरा पद है Rajasthan प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष का पद। यानी कि इन तीन पदों में से कोई भी पद सचिन पायलट को ऑफर किया जा सकता है। और जिस तरीके से छत्तीसगढ़ मॉडल लागू किया गया था, छत्तीसगढ़ में टी एस सिंहदेव को जो केंद्रीय मंत्री हेल्थ मिनिस्टर थे उनको उप मुख्यमंत्री बनाया गया, ठीक इसी तर्ज पर सचिन पायलट को बड़ी जिम्मेदारी देकर सचिन पायलट और अशोक गहलोत मिलकर चुनाव कैसे लड़ें, इसके बारे में रणनीति बनाई गई है। रवि,
और, और क्या ये माने कि जिस तरह से महाराष्ट्र में हुआ है, एनसीपी की दो फाड़ हो गई है, क्या रमन ये वही डर है कि पहले टीएस सिंहदेव को डिप्टी सीएम बनाया गया और अब सचिन पायलट को मनाने की कोशिशें की जा रही हैं?
बिल्कुल, कांग्रेस पार्टी को ऐसा लगता है कि आपसी फूट की वजह से नुकसान काफ़ी झेलना पड़ता है, कार्यकर्ताओं में एक गलत संदेश जाता है और उसका नतीजा चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद जो है पार्टी के नेताओं को मन महसूस कर रह जाना पड़ता है। इसीलिए समय रहते, अभी समय है, अगर आपसी मतभेद को भुलाकर एकजुट होकर चुनाव लड़ा जाए तो Rajasthan में जो अशोक गहलोत सरकार की योजनाएं हैं, उन योजनाओं के दम पर और अशोक गहलोत और सचिन पायलट की जोड़ी ठीक तरीके से अगर काम करे, उन इन जोड़ी को आगे लाकर Rajasthan में एक बार फिर से सरकार बनाया जा सकता है, क्योंकि Rajasthan में परंपरा रही है कि एक बार बीजेपी एक बार कांग्रेस, और कांग्रेस पार्टी की पाँच साल तक सरकार के बाद बीजेपी लगातार ये दावा कर रही है कि वहाँ पर इस बार बीजेपी की सरकार बनेगी। लेकिन अशोक गहलोत को लगता है ऐसा और कांग्रेस पार्टी के नेताओं को ऐसा लगता है कि जिन योजनाओं का जिक्र वो लगातार करते रहे हैं, उन योजनाओं के दम पर जनता एक बार फिर उन पर भरोसा जता सकती है।
ठीक है, ठीक है, देखना यह है कि सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच जो दरार है, जो खाई है, वो पटी है क्या इस बैठक के बाद, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। बहुत बहुत शुक्रिया रमन तमाम जानकारी के लिए। और।